आदरणीय साथियों नमस्कार, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। साथियों, आज हम जैसा कि विभाग की तरफ से एक आदेश आया है कि बच्चों की attendance जो है वो रोज़ाना हमें MIS I'd पर फिलअप करनी है, तो उसके बारे में आज जानने वाले हैं कहाँ पर ऑप्शन है और कैसे हमें फिलअप करनी है। तो जो साथी चैनल को देख रहे हैं वो साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें ताकि मेरे को मोटिवेशन मिल सके और मैं इस तरीके की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए ला सकूँ। तो साथियों, आप मेरी या आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख रहे हैं, जैसे मैंने मेरी आईडी ओपन की हुई है यहाँ पर, और इस तरफ जो है वो साइड में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं। तो आपको सबसे नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा। सबसे पहले आप जब खोलोगे तो इतने ऑप्शन आएंगे, माई प्रोफाइल, स्टूडेंट मैनेजमेंट। तो आपको क्या करना है, हमें attendance फिलअप करनी है तो स्टूडेंट मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। किस पर क्लिक करना है? स्टूडेंट मैनेजमेंट पर। तो स्टूडेंट मैनेजमेंट पर क्लिक करने के बाद हमें attendance फिलअप करनी है। तो सबसे नीचे जब स्क्रॉल करोगे तो ये देखो, ये लिखा हुआ स्टूडेंट स्टूडेंट attendance, ठीक है। तो इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने खुल करके आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखो आप स्कूल का नाम आ गया है, ऊपर स्कूल डिटेल 2023-24 एकेडमिक ईयर आ गया है, स्कूल का नाम आ गया, स्कूल कोड आ गया। यहाँ पर आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, जैसे मैंने एट्थ क्लास सेलेक्ट कर ली और यहाँ पर सेक्शन ए सेलेक्ट कर लिया और यहाँ फुल डे और attendance डेट जो है जैसे मैंने चार सेलेक्ट कर ली यहाँ पर, ठीक है। और अब मैं प्रोसीड करूँगा तो प्रोसीड करने के बाद देखो सारे बच्चे उस क्लास में यहाँ पर खुल करके आपके सामने आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, अगर प्रेजेंट है तो इस attendance पर क्लिक करना है, ओनली है तो इस पर क्लिक करना है, एबसेंट है तो इस पर क्लिक करना है। सबके यहाँ पर क्लिक करके और आई हियर बाई पर यहाँ ऐसे क्लिक करके हमें क्या कर देना है, कंफर्म कर देना है। तो attendance जो है वो आपकी फिलअप हो जाएगी। तो साथियों, इस तरीके से हमें रोज़ाना बच्चों की attendance जो है वो भरनी है। तो आप अपनी आईडी पर भर सकते हैं, स्कूल की आईडी ओपन करके वहाँ से भी भर सकते हैं। और मैं तो कहूँगा कि आप अपनी आईडी से भरें, जो जिस क्लास का इंचार्ज है वो अपनी आईडी खोलें और अपने मोबाइल में इस तरीके से रोज़ attendance है जो भरें। तो और इसी के साथ टीचर की attendance भी लगनी है तो वो डीडीओ की जो आईडी है उससे भरी जाएगी या स्कूल की आईडी से भरी जाएगी, तो वो डीडीओ का काम है, उनकी भी इसी तरीके से attendance भरी जाएगी। तो साथियों, ये थी बच्चों की मोबाइल से MIS पर attendance कैसे फिलअप करें, हमने जाना। धन्यवाद।